नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel Job Alert Guru में। आज हम आपको बताने वाले हैं आंगनवाड़ी भर्ती 2021 के बारे में। जहां साथियों, यूपी सरकार ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए यहां पर एक भर्ती की घोषणा की गई है और इसमें टोटल पद है वो तिरपन सौ है और मिनिमम जो योग्यता है वो पाँचवीं पास है और इसका वेतन मान रहेगा वो पोस्ट के अनुसार अलग अलग दिया गया है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा है वो दस से बारह हज़ार रुपये है। हम आपको डिटेल के साथ में दिखाने वाले हैं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से किस तरह से फ्री में ये फॉर्म भर सकते हैं। आयु सीमा की बात करें तो आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की मिनिमम आयु 21 से 45 वर्ष रहेगी और आंगनवाड़ी सहायिका की जो अधिकतम आयु रहेगी वो 50 वर्ष तक रहेगी। साथ ही इस भर्ती में ना कोई एग्जाम होगा ना ही कुछ, इसमें एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और मेरिट लिस्ट के अनुसार ही सिलेक्शन किया जाएगा और आपके जो मेरिट बनाई जाएगी वो दसवीं बारहवीं के अंकों के आधार पर बनाई जाएगी। हम आप और अब हम आपको बताने वाले हैं घर बैठे अपने मोबाइल से किस तरह से फ्री में आप फॉर्म भर सकते हैं और ये फॉर्म केवल महिलाएं भर सकती हैं। ऑफिशियल वेबसाइट आप सभी देख सकते हैं। रिक्रूटमेंट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। आपको application form for Anganwadi worker, mini Anganwadi worker and Anganwadi helper, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑनलाइन फॉर्म भरने से संबंधित डिटेल है वो ओपन हो जाएगी और बहुत ही आसान तरीका है, आप अपने मोबाइल से घर बैठे ये फॉर्म भर सकते हैं। इसमें आपकी तीन स्टेप होंगे फॉर्म भरने के। पहले में आपकी बेसिक डिटेल पूछी जाएगी, पर्सनल डिटेल, उसके बाद में एजुकेशन क्वालिफिकेशन और फोटो साइन अपलोड करना और फॉर्म को सबमिट कर देना है। लेकिन उससे पहले आपको यह महत्वपूर्ण अनुदेश है वो पढ़ लेना है। आवेदिका को सुझाव दिया जाता है कि आवेदन पत्र भरने से पूर्व अनुदेशों को ध्यानपूर्वक पढ़ ले। ऑफिशियल वेबसाइट है Bal Vikas U P dot G O V dot in, इस पर ही जाकर आपको फॉर्म भरना है। अन्य किसी भी वेबसाइट पर जाकर आपको फॉर्म नहीं भरना है। आवेदन की प्रक्रिया पूर्णतः निःशुल्क है, कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। साथ ही चयन की कार्रवाई जनपद स्तर से संपादित की जानी है। अतः किसी भी शंका समाधान हेतु जिला अधिकारी, जिला कार्यक्रम अधिकारी से समाधान कर सकते हैं। अगला पॉइंट है, ऑनलाइन आवेदन भरते समय सभी प्रविष्टियां हिंदी में एवं नंबर अंकों को अंग्रेजी भाषा में जा जाएगा। प्रविष्टियां भरने में विशेष सुधारक यानी कि एट द रेट हैश इनका उपयोग नहीं करेंगे। उसके बाद में आवेदिका को निर्देशित किया जाता है कि वे अपने ऑनलाइन आवेदन से संबंधित व्यक्तिगत जानकारी जैसे पंजीकरण संख्या, जन्मतिथि, आधार नंबर, सामान्य आईडी आदि किसी अन्य व्यक्ति से साझा न करें। यानी कि ये आपके पंजीकरण संख्या, आधार नंबर, जन्मतिथि ये आपको किसी को नहीं बतानी है, केवल आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते समय ही प्रविष्ट करनी है। आवेदिका कृपया ध्यान दें कि ऑनलाइन आवेदन जमा करने के बाद इसमें किसी भी स्तर के बदलाव की अनुमति नहीं होगी, यानी कि आप फॉर्म केवल एक ही बार भर सकते हैं और भरने के बाद में आप इसे एडिट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए ताकि आप सही फॉर्म भर सकें।
ऑनलाइन आवेदन पत्र हिंदी भाषा में उपलब्ध है, जिसे आवेदिका द्वारा अंग्रेजी एवं हिंदी यूनिकोड दोनों भाषाओं में भरा जा सकता है, यानी कि हिंदी अंग्रेजी दोनों भाषाओं में ये फॉर्म भर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए यहाँ पर चार भाग दिए गए हैं, यानी कि चार भागों में ये फॉर्म भरा जाएगा। इसका जो पहला भाग होगा उसमें उम्मीदवार की व्यक्तिगत विवरण अंकित करेगी। विवरण प्रस्तुत करने पर आवेदिका ने दिए गए विवरण की जांच करने और आवेदन में अंकित विवरण को संशोधन यदि कोई हो तो करने के लिए कहा जाएगा। उसके पश्चात इस स्तर पर पंजीकरण संख्या उत्पन्न की जाएगी। आवेदक को यह सलाह दी जाती है कि भविष्य में संदर्भों के लिए पंजीकरण नंबर को बरकरार रखा जाना चाहिए, यानी कि आपको संभाल कर रखना है, सुरक्षित रखना है। उसके बाद में भाग नंबर दो है, आवेदिका को शैक्षणिक योग्यता को भरना होगा। ग्रेड, सीजीपी और प्रतिशत की गणना स्वचालित रूप की जाएगी, यानी कि आपके परसेंटेज है वो ऑटोमेटिक आएंगे। वही पंजीकरण का भाग नंबर तीन है, जहां पर आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। आपकी फ़ोटो जो रहेगी वो फॉर्मेट रहेगा JPG, JPEG, PNG. Photo की साइज़ रहेगी वो अधिकतम 20 केबी की रहेगी। सिग्नेचर की साइज़ रहेगा वो अधिकतम 10 केबी का रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर पंजीकरण भाग चार है, आवेदिका का घोषणा या सहमत होगा कि आवेदन की अंतिम तिथि से पहले भविष्य में आवश्यक सुधार करने के लिए सेव ड्राफ्ट बटन दबा सकते हैं। तो आप लास्ट डेट जो दी गई है सोलह चार दो हज़ार बीस, उससे पहले पहले आप एडिट कर सकते हैं। अगर आप सबमिट कर देते हैं तो उसके बाद में एडिट नहीं कर पाएंगे। अगर आप ड्राफ्ट में सेव कर देते हैं तो एडिट कर सकते हैं। आगे हम आपको दिखाएंगे फॉर्म किस तरह से भरना है। फॉर्म भरने के बाद में आवेदन फॉर्म के सफलतापूर्वक जमा होने के पश्चात आवेदिका के पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एक स्वचालित संदेश प्रेषित किया जाएगा, यानी कि आपके पास मैसेज आएगा कि आपका फॉर्म है वो सबमिट हो गया, रजिस्ट्रेशन नंबर ये है। उसके बाद में यहाँ पर महत्वपूर्ण सूचनाएं, इसे आप ध्यानपूर्वक पढ़ लें और किसी भी प्रकार की पर्सन और सहायता के लिए यहाँ पर one eight double zero one eight zero double five double zero पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल टोल फ्री नंबर है। ईमेल आईडी भी दी गई है I C D S A double W one two three four at the rate Gmail dot com पर जाकर भी आप अपनी शिकायत जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद में आवेदिका द्वारा उपरोक्त समस्त महत्वपूर्ण अनुदेशों को पढ़ लिया है और उसके बाद में यस पर क्लिक करना है। जैसे आप यस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको यहाँ पर आप कौन से ज़िले में अप्लाई करना चाहते हैं, कौन सी ग्राम पंचायत में अप्लाई करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। एग्जाम्पल के रूप में हम आगरा सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद में ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हम ग्रामीण या फिर शहरी जो भी आपका क्षेत्र है वो क्षेत्र को सिलेक्ट कर लेना है। हम ग्रामीण सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में ग्राम सभा या फिर वार्ड का नाम यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद में यहाँ पर आपको पद का नाम है वो सिलेक्ट कर लेना है। एक महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी को बता दें कि जो भी आप ग्राम सभा या फिर वार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं उसमें हो सकता है कि तीनों पदों में खाली पद ना हो, यानी कि आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री, मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और आंगनवाड़ी सहायिका, यहाँ पर तीन पद दिए गए हैं। तीनों पदों में हो सकता है कि इस ग्राम सभा में तीनों पदों के लिए एक एक पद खाली हो या फिर दो दो पद खाली हो।
लेकिन हो सकता है कई बार ऐसा भी हो कि आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री के लिए ही पद दिया गया हो इस ग्राम सभा में, या फिर हो सकता है कि इस ग्राम सभा में केवल आंगनवाड़ी सहायिका का ही दिया गया हो। जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पद को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिक्त पदों की जानकारी आपके सामने आ जाएगी, यानी कि जनपद, ब्लॉक, आपका जो ग्राम सभा या फिर वार्ड नंबर है, विज्ञापन क्रमांक भी आ जाएगा और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के यहाँ पर टोटल पद भी आ जाएगा, यानी कि एक पद रिक्त है। छब्बीस तीन दो हज़ार इक्कीस को फॉर्म शुरू हुए थे और सोलह चार दो हज़ार इक्कीस इसकी लास्ट डेट है। रिक्त आंगनवाड़ी केंद्र कोड भी दिया गया और रिक्त आंगनवाड़ी केंद्र का नाम भी यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर श्रेणी भी सामान्य है, अनारक्षित है, यानी कि रक्षित नहीं है, अनारक्षित है। सामान्य के लिए यहाँ पर एक पद दिया गया है, इसमें सभी अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों ऐसी और वीडियोस देखने के चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें ताकि आपको हर अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इसके बारे में जान सकें। साथ में इस फॉर्म को भरने में कोई भी दिक्कत हो तो आप में कॉमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको रिप्लाई किया जाएगा। साथ में अगर आप श्रेणी दूसरी भी देखेंगे, आंगनबाड़ी सहायिका का अगर आपको देखना है तो यहाँ पर देख सकते हैं श्रेणी दी गई अनुसूचित जाति और यहाँ पर उपश्रेणी लागू नहीं है, कुल रिक्त पद है वो एक है। तो रिक्त पदों की अगर आपको जानकारी लेनी है तो इस तरह से आपको लेना होगा और जहाँ तक हो आप जिस ग्राम सभा में है वहीं से फॉर्म अप्लाई करें। उसके बाद में आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने पंजीकरण पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अगर आपका पंजीकरण नहीं हुआ है तो अपने मोबाइल नंबर, जन्म तिथि लगाना और ये कैप्चा कोड यहाँ पर टाइप करना और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके पास चार अंकों का ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई कर देना है। उसके बाद में व्यक्तिगत विवरण भर देना है। विवरण में बेसिक जानकारी पूछी जाएगी, आपका नाम, वैवाहिक स्थिति, पिता का नाम, माता का नाम, आपकी श्रेणी क्या है, उपश्रेणी क्या है, मोबाइल नंबर आपके आपने जो रजिस्ट्रेशन किया वही रहेगा। उसके बाद में विधवा, तलाकशुदा, पृथकता का प्रमाण पत्र है या फिर विकलांग का है या फिर स्वतंत्रता सेनानी का कोई प्रमाण पत्र है तो वो नंबर और डिटेल आपको भरनी होगी। उसके बाद में यदि आवेदिका सहायिका के पद पर कार्यरत है तो उसका भी विवरण आपको देना होगा। अगर आप यहाँ पर हाँ सेलेक्ट कर लेते हैं, योगदान का दिनांक, केंद्र का नाम, यह जानकारी आपको भरनी होगी। उसके बाद में आपका स्थायी पता है वो सही तरीके से भरना है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि आपके पास तीन प्रमाण पत्र होने जरूरी है, एक निवास प्रमाण पत्र, एक जाति प्रमाण पत्र, एक आय प्रमाण पत्र। ये तीनों प्रमाण पत्र आपके पास होना जरूरी है, चाहे आप आवेदिका सहायिका के पद पर कार्यरत हो या फिर ना हो। यहाँ पर तीनों की डिटेल भरना आपके लिए अनिवार्य है। जिस कॉलम में रेड स्टार दिया गया है उस कॉलम को आपको भरना ज़रूरी है।
जाति प्रमाण पत्र में आपने कहाँ पर कहाँ से बनवाया, कब बनवाया, क्या क्रमांक है, आय प्रमाण पत्र आपके पास है तो आपको हाँ उसके क्रमांक और दिनांक, वार्षिक आय कितना है और आप बीपीएल हैं या नहीं है। जन्म तिथि आपको यहाँ पर अंकों में और शब्दों में दोनों में यहाँ पर टाइप करनी होगी। यहाँ पर आपके आधार नंबर, कैप्चा कोड और सुरक्षित करे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सुरक्षित करे पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपके पास एक पंजीकरण क्रमांक भी मिल जाएगा। इसे आप सेव कर लीजिए। जैसे ही आप सेव कर लेते हैं उसके बाद में आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछी जाएगी। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए हाई स्कूल की जानकारी भरना अनिवार्य है, यानी कि बारहवीं पास होना जरूरी है। आंगनबाड़ी हेल्पर के लिए यहाँ पर पाँचवीं भरना अनिवार्य है, यानी कि आंगनबाड़ी अगर हेल्पर के लिए अप्लाई करते हैं आंगनबाड़ी सहायिका के लिए तो पाँचवीं कक्षा का डिटेल भरना जरूरी है। चलिए हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको बता दें किस तरह से भरना है। अगर आप हेल्पर के लिए अप्लाई करते हैं पाँचवीं पास ज़रूरी है। अगर आप अन्य जो दो पोस्ट दी गए उन पर भरते हैं तो हाई स्कूल के डाटा आपको भरना जरूरी है, यानी कि दसवीं बारहवीं दोनों के यहाँ पर डिटेल है वो भरना जरूरी है। केवल आपको यहाँ पर अंक डालने हैं, ये परसेंटेज और ग्रेड श्रेणी ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद में जैसे ही आप अपने दसवीं बारहवीं या फिर पाँचवीं या फिर आठवीं ये सभी डिटेल स्नातक भी अगर आपने पास किया तो वो भी डिटेल डाल सकते हैं। जैसे ही आप ये सब कुछ भर देते हैं तो सुरक्षित करें पर क्लिक कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आता है अब आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। फ़ोटो की साइज़ है वो ज़्यादा से ज़्यादा बीस के बी की रखनी है, बीस के बी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। सिग्नेचर की साइज़ है वो दस के बी से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। जेपीजी में आपको यहाँ पर अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करके अपने मोबाइल से भी यहाँ से फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों को अपलोड कर लेना है। कैप्चा कोड यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, ये टाइप कर लेना है और संशोधित करें पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप संशोधित करें पर क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म है वो एक ड्राफ्ट में सेव हो जाएगा, यानी कि यहाँ से आप अपने फॉर्म को सेव एज ड्राफ्ट में सेव कर सकते हैं। सेव का मतलब ये है कि आप इस फॉर्म को जब तक ड्राफ्ट में रखेंगे तब तक इसे एडिट कर सकेंगे। ये घोषणा को आपको सिलेक्ट कर लेना है, सेव एज ड्राफ्ट कर देना है। उसके बाद में आप इस फॉर्म को एक बार दोबारा से इस तरह से देख लें कि आपने जो भी जानकारी भरी है वो सही है। किसी भी प्रकार का करेक्शन हो तो आप ड्राफ्ट में से इसे चेंज कर सकते हैं। दोबारा से आपको अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म तिथि और कैप्चा कोड लगा के लॉगिन कर देना है और लास्ट डेट से पहले पहले आपको ये फाइनल सबमिट फॉर्म कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे तो इस तरह से आपके सामने ये फॉर्म आएगा, यानी कि इसको आपको प्रिंट करना है और अपने पास संभाल कर रख लेना है। जब भी आपका आंगनबाड़ी में सिलेक्शन होगा तो इस फॉर्म की ज़रूरत रहेगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी आपको बुलाया जाएगा, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो मांगे जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह से यूपी गवर्नमेंट की आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री जो हैं उनके लिए ऑनलाइन फॉर्म भराए जा रहे हैं, वो ऑनलाइन फॉर्म अपने मोबाइल से घर बैठे भर सकते हैं। मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, अगर आप शादीशुदा हैं तो विवाह प्रमाण पत्र जरूरी है। आज की वीडियो में साथियों हमने आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री के लिए ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है यूपी गवर्नमेंट की पूरी जानकारी दी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद साथियों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।